दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहले खबर, सीतामढ़ी, बरौनी, दरभंगा समेत पांच स्टेशन बनेंगे वर्ल्ड क्लास। स्टेशन पर मॉल, मल्टीपर्पज बिल्डिंग व ए टी एम, बुजुर्गों को मिलेगी विशेष सुविधा। जी हां, सीतामढ़ी, बरौनी, दरभंगा समेत पूर्व मध्य रेल के पांच स्टेशन को विश्व स्तरीय बनाया जाएगा। बिहार के तीन स्टेशनों के अलावा चौथा स्टेशन धनबाद और पांचवा स्टेशन पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन है। स्टेशन पुनर्विकास योजना के तहत पहले से विकसित किए जाने वाले स्टेशनों के अलावा इन पांच स्टेशन के चयनित होने से कुल दस स्टेशन विश्व स्तरीय होंगे। पूर्व मध्य रेल के सी पी आर ओ राजेश कुमार ने बताया कि सीतामढ़ी, दरभंगा, बरौनी, धनबाद और पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन समेत जोन के कुल दस स्टेशनों का पुनर्विकास कर विश्व स्तरीय सुविधाओं से युक्त किया जाएगा। पहले से गया, राजेंद्र नगर टर्मिनल, मुजफ्फरपुर, बेगूसराय एवं सिंगरौली स्टेशनों को विश्व स्तरीय स्टेशन के रूप में विकसित करने की पहल शुरू की जा चुकी है। स्टेशनों के पुनर्विकास का कार्य रेल भूमि विकास प्राधिकरण करेगा। आपको बता दें कि इन स्टेशनों पर यात्रियों को सुरक्षा, बेहतर एवं सुखद यात्रा अनुभव तथा विश्व स्तरीय यात्री सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। स्टेशन को ग्रीन बिल्डिंग का रूप भी दिया जाएगा, जहां वेंटिलेशन की बेहतर सुविधा होगी। इन स्टेशनों पर रेलवे की जमीन पर मॉल और मल्टीपर्पज बिल्डिंग का भी प्रस्ताव है। स्टेशन का विकास सौर ऊर्जा, ऊर्जा दक्षता उपकरण और हरित इमारत मानकों का ध्यान रखकर होगा। प्रवेश व निकास द्वार अलग अलग होंगे। स्टेशन पर एक्सेस कंट्रोल गेट एवं प्रत्येक प्लेटफॉर्म पर एक्सकेलेटर एवं लिफ्ट लगाए जाएंगे। यात्रियों को खान पान, वॉशरूम, पीने का पानी, ए टी एम, इंटरनेट की सुविधा होगी। वरिष्ठ नागरिक के लिए अलग से सुविधा होगी। वहीं दिव्यांग जनों के लिए रैंप, ब्रेल लिपि होगी ताकि उनका सफर भी बेहतर हो सके। अगली बड़ी खबर, पंचायत चुनाव में गड़बड़ी रोकने के लिए वोटर कर सकेंगे शिकायत, टोल फ्री नंबर जारी। जहां बिहार में पंचायत चुनाव में गड़बड़ी को रोकने और शांतिपूर्ण व निष्पक्ष चुनाव कराने को लेकर मतदाता राज्य निर्वाचन आयोग को अपनी शिकायत दर्ज करा सकेंगे। आयोग ने मतदाताओं से शिकायत प्राप्त करने के लिए toll free number one eight double zero three four five seven two four three जारी किया है। इस नंबर पर त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव से संबंधित कोई भी शिकायत, सूचना या सुझाव मतदाता आयोग तक पहुँचाया जा सकता है। साथ ही कोई जानकारी प्राप्त करना हो तो उसे भी आप प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही आयोग सूत्रों के अनुसार इस टोल फ्री नंबर पर मतदाता अपने पंचायत, ग्राम कचहरी, पंचायत समिति व जिला परिषद को लेकर शिकायत, सूचना या सुझाव दे सकते हैं।
बड़ी खबर, बिहार के सभी प्राइवेट स्कूलों को लेना होगा मान्यता, शिक्षा विभाग ने जारी किया आदेश। जी हां, बिहार के सभी प्राइवेट प्रारंभिक स्कूलों के लिए एक बड़ा आदेश जारी किया गया है। सरकार ने कहा कि इन सभी प्राइवेट स्कूलों को मान्यता लेना अनिवार्य हो गया है। बिहार प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार ने सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी को इस संबंध में पत्र लिखकर जानकारी दी है। प्राइवेट प्रारंभिक स्कूलों को मान्यता पाने के लिए सरकार के वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन देना होगा। बिहार शिक्षा विभाग की ओर से जारी आदेश के मुताबिक बच्चों के मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ के धारा अठारह और बिहार राज्य बच्चों के मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा नियमावली दो हज़ार ग्यारह नियम ग्यारह के प्रावधानों के तहत राज्य के सभी निजी प्रारंभिक विद्यालयों को अनिवार्य रूप से मान्यता प्राप्त करना होगा। बड़ी खबर, बी पी एस सी छियासठवीं की मुख्य परीक्षा उनतीस जुलाई से तैयारी पूरी। जी हां, बी पी एस सी छियासठवीं की संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा उनतीस जुलाई से शुरू हो जाएगी। परीक्षा इकतीस जुलाई तक होगी। दो पालियों में परीक्षा होगी। पटना के नौ केंद्रों पर परीक्षा होगी। करीब सतासी सौ परीक्षार्थी शामिल होंगे। College of commerce, J D women's college, A N college, T P S college, Patna high school, Ram Lakhan Singh Yadav high school, राजकीय स्कूल गर्दनीबाग और बी डी कॉलेज में सेंटर बनाया गया है। परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने बताया कि परीक्षा की तैयारी पूरी कर ली गई है। परीक्षार्थियों को एक घंटा पहले आने का निर्देश दिया गया है। एडमिट कार्ड में दिए गए निर्देशों का पालन करना है। आपको बता दें कि छह सौ इक्यानवे पदों पर नियुक्ति होनी है। बड़ी खबर, राज्य में खतियान जमीन में लड़की को भी मिलेगा हक, सौ रुपये के स्टाम्प पर होगा खतियानी जमीन का बंटवारा। जी हां, ग्रामीण क्षेत्रों सहित शहरी क्षेत्रों में हो रहे जमीन विवाद को खत्म करने को लेकर बिहार सरकार ने पारिवारिक बंटवारों को लेकर कानून बनाया है। इसके तहत सौ रुपये के स्टाम्प पर बंटवारा कर परिवार के सदस्य को जमीन का मालिकाना हक मिलेगा। वर्ष दो हजार अठारह में बने इस कानून के तहत वैसे जमीन की बंटवारा किया जा सकता है जो खतियानी या हाल हासिल जमीन है। मधुबनी जिला अवर निबंधन कार्यालय से मिली जानकारी के तहत जमीन के कानूनी हकदार अगर चाहे तो वह उस जमीन को अपने बच्चों के बीच बराबर को बांटकर सभी को मालिकाना हक दे सकता है। इसके लिए भूस्वामी जिनके नाम से खतियानी जमीन है वह किसी सक्षम पदाधिकारी या जनप्रतिनिधि से पारिवारिक सूची बनाकर जमीन का चौहद्दी के साथ सौ रुपये का स्टाम्प खरीद कर उस पर बराबर के हिस्से का बंटवारा भी कर सकता है। साथ ही आपको बता दें कि नए नियम के तहत खतियानी जमीन में लड़की का भी हक होता है। बड़ी खबर, सोलह महीने के बाद पटरी पर लौटी गरीब रथ एक्सप्रेस, दिल्ली जाने वाले लोगों को राहत। जी हां, आनंद विहार जाने वाली गरीब रथ एक्सप्रेस सोलह महीने बाद वापस पटरी पर लौट आई है। इसका परिचालन सोमवार से विधिवत आरंभ हो गया है। यह गाड़ी जयनगर से भाया दरभंगा होते हुए सप्ताह में दो दिन सोमवार व शुक्रवार को चलेगी। वहीं आनंद विहार से मंगलवार व शनिवार को इस ट्रेन का परिचालन होगा। हालांकि फिलहाल इसे स्पेशल के रूप में चलाया जा रहा है।
बड़ी खबर, बिहार पंचायत चुनाव में हर मतदान केंद्र पर होगी बायोमेट्रिक मशीन, बोगस वोटिंग पर लगेगी रोक। जी हां, बिहार में इस बार पंचायत चुनाव में पूरी तरह से पारदर्शिता का इंतजाम किया जा रहा है। पहली बार किसी भी चुनाव में बायोमेट्रिक मशीन के उपयोग की तैयारी चल रही है। इससे मतदान करने वाले हर वोटर का पूरा डाटा कैप्चर हो जाएगा। इससे फायदा यह होगा कि कोई भी मतदाता दूसरे के नाम पर वोट नहीं दे सकता है। साथ ही कोई दबंग प्रत्याशी या उसका समर्थक भी किसी कमजोर का बोगस वोट नहीं गिरा सकेगा। ऐसे में इस बार पंचायत चुनाव में बोगस वोटिंग शून्य होने की उम्मीद की जा रही है। बड़ी खबर, पटना मेट्रो के लिए चार सौ करोड़ रुपए मिलेंगे। बिहार विधानमंडल में सत्ताईस हजार करोड़ का प्रथम अनुपूरक बजट पेश। जी हां, बिहार विधानमंडल में राज्य सरकार ने सोमवार को वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस के आय व्यय से संबंधित प्रथम अनुपूरक व्यय विवरणी का पेश किया, जिसमें सत्ताईस हजार पचास करोड़ रुपए खर्च करने की अनुमति मांगी गई है, जिसमें मुख्य रूप से स्थापना एवं प्रतिबद्ध व्यय मद में एक हजार करोड़ रुपए कोविड नाइन्टीन उन्मूलन कार्यक्रम के अंतर्गत टीकाकरण एवं दवा भंडार मद में प्रस्तावित है। तीन सौ करोड़ रुपए कोविड नाइन्टीन से जान गंवाने वाले व्यक्तियों के निकटतम आश्रित को अनुदान दिए जाने के लिए प्रस्तावित किया गया है। वहीं पंचायत चुनाव के लिए एक सौ बिरासी करोड़ रुपए का प्रस्ताव है। पटना मेट्रो रेल परियोजना के लिए चार सौ करोड़ रुपए और बिहार को सुर्खियों में लाने वाले मुख्यमंत्री बालिका साइकिल योजना के लिए एक सौ चौरानबे करोड़ रुपए का प्रस्तावित किया गया है। बड़ी खबर, यूपी, बिहार, दिल्ली सहित इन राज्यों में तीन दिन भारी बारिश का अलर्ट, जाने अन्य राज्यों का हाल। जी हां, देश के कई राज्यों में भारी बारिश का कहर जारी है। मौसम विभाग के अनुसार यूपी, बिहार में भी मौसम करवट लेने वाला है। I am D Bihar के लिए अलर्ट जारी किया गया है। बिहार में भारी बारिश के साथ वज्रपात होने की संभावना है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार में मानसून एक बार फिर सक्रिय होने वाला है। मानसून की ट्रफ लाइन रविवार को बिहार के दक्षिणी हिस्से से गुजर रही थी। धीरे धीरे इसके उत्तरी हिस्से की ओर शिफ्ट होने की संभावना है। इसके प्रभाव से अगले चौबीस घंटे के दौरान पटना समेत मध्य व उत्तर बिहार के अनेक स्थानों पर बारिश के आसार है। अगले अड़तालीस से बहत्तर घंटों के दौरान पूरे प्रदेश में कई स्थानों पर बारिश, मेघ गर्जन व आकाशीय बिजली चमकने का पूर्वानुमान लगाया गया है। मौसम विज्ञान संजय कुमार की माने तो ट्रफ लाइन के बिहार से गुजरने से अच्छी बारिश के आसार है। मानसून की सक्रियता को देखते हुए मौसम विभाग की ओर से तीस जुलाई तक राज्य के पूर्वी, पश्चिमी चंपारण, उत्तर पश्चिम, उत्तर पूर्व, दक्षिणी पूर्व, दक्षिण पश्चिम जिलों को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। बड़ी खबर, कटिहार में गंगा, अररिया में नोना में उफान, बूढ़ी गंडक नदी का जलस्तर भी बढ़ा, दहशत में ग्रामीण। जी हां, कोसी और सीमांचल के जिलों में नदियों का जलस्तर में वृद्धि जारी है। कटिहार में गंगा नदी का जलस्तर बढ़ रहा है तो अररिया में नोना नदी फिर उफान आ गई है। कटिहार जिले में गंगा, कोसी, कारी कोसी और बरंडी नदी के जलस्तर में वृद्धि हो रही है। इन नदियों का जलस्तर चेतावनी स्तर से अलग अलग जगहों पर दस से इकतालीस सेंटीमीटर ऊपर है। वहीं महानंदी नदी के जलस्तर में लगातार तीन दिनों से गिरावट जारी है।
नदियों के घटते बढ़ते जलस्तर को देखते हुए अभियंताओं के द्वारा चौकसी बढ़ा दी गई है। वहीं अररिया जिले में सिकटी प्रखंड होकर बहने वाली नूना नदी सातवीं बार उफान गई है। इसके कारण आधा दर्जन गांव में बाढ़ का पानी घुस गया है। इससे ग्रामीण में दहशत का माहौल है। वहीं खगड़िया जिले में गंगा व बूढ़ी गंडक नदी के जलस्तर में उफान जारी है। वहीं कोसी और बागमती नदी के जलस्तर में कमी आ रही है। बूढ़ी गंडक के जलस्तर में पिछले चौबीस घंटे में दो सेंटीमीटर व गंगा में नौ सेंटीमीटर की वृद्धि हुई है। ये दोनों नदियां अभी खतरे के निशान से नीचे है। बड़ी खबर, विपक्ष ने किया सदन का बॉयकॉट, तेजस्वी ने कहा मानी जाए हमारी शर्तें। जी हां, महागठबंधन ने मानसून सत्र का बहिष्कार करने का निर्णय लिया है। मंगलवार को विधानसभा परिसर में पत्रकारों के साथ बातचीत में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कहा कि महागठबंधन का कोई भी नेता बुधवार से सत्र में भाग नहीं लेगा जब तक तेईस मार्च को भी पटना पर बहस नहीं कराई जाती है। हम लोकतांत्रिक तरीके से सदन का बहिष्कार करते रहेंगे। बड़ी खबर, स्वास्थ्य मंत्री का बड़ा ऐलान, राज्य में किसी भी कोरोना संक्रमित की मौत ऑक्सीजन की कमी से नहीं हुई। जी हां, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने विधान पार्षद प्रेमचंद्र मिश्र के तारांकित प्रश्न के उत्तर में कहा कि बिहार में किसी भी कोरोना संक्रमित व्यक्ति की मृत्यु ऑक्सीजन एवं उपकरणों के अभाव से नहीं हुई है। इस बार प्रेमचंद्र मिश्र ने कहा कि कोरोना के दूसरी लहर के दौरान तेईस फीसदी से अधिक मौतें आई सी यू में इन्फेक्शन की वजह से हुई है। ये बातें पटना एम्स के वरीय डॉक्टरों ने कही है, जिसमें स्वास्थ्य मंत्री व तत्कालीन केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री भी मौजूद थे। आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि क्या आपको लगता है कि बिहार में किसी भी कोरोना संक्रमित की मौत ऑक्सीजन की कमी से नहीं हुई है। बड़ी खबर, आज से डाउनलोड करें बिहार बोर्ड मैट्रिक इंटर परीक्षा के डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड। जी हां, बिहार बोर्ड आज इंटरमीडिएट व मैट्रिक परीक्षा दो हज़ार बाईस के लिए भरे गए रजिस्ट्रेशन फॉर्म के आधार पर विद्यार्थियों का डमी रजिस्ट्रेशन जारी करेगा। विद्यार्थी खुद भी इसे डाउनलोड कर सकेंगे। इसके अलावा उन्हें अपने स्कूलों से भी प्राप्त कर सकेंगे। सभी विद्यार्थी को इसमें दी पूरी डिटेल यानी कि नाम, फोटो, जन्म तिथि, लिंग, विषय चेक करनी होगी। अगर गलती नजर आती है तो इसके बारे में स्कूल को बताना होगा। विद्यार्थी का डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड वेबसाइट पर दिनांक अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस से पाँच अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक अपलोड रहेगा। जिन विद्यार्थियों का रजिस्ट्रेशन फॉर्म बढ़ाई गई अवधि में छब्बीस जुलाई से एक अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक ऑनलाइन भरा जाएगा, उनका डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड दिनांक छह अगस्त दो हज़ार इक्कीस से जारी किया जाएगा। अपना रजिस्ट्रेशन कार्ड देखने के लिए आप official website senior secondary dot Bihar board online dot com, जिसमें इंटर के विद्यार्थी देख सकते हैं। वहीं मैट्रिक के विद्यार्थी senior secondary dot Bihar board online dot com पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे।
बड़ी खबर, नीतीश सरकार ग्रेजुएशन पास करने वाले छात्राओं को नहीं दे पा रही है प्रोत्साहन राशि, तेजस्वी ने विधानसभा में घेरा। जी हां, बिहार में स्नातक की परीक्षा पास करने वाले छात्राओं को नीतीश सरकार प्रोत्साहन राशि देती है, लेकिन प्रोत्साहन राशि लंबे अरसे से बिहार में छात्राओं को नहीं मिल पा रही है। इस बात का खुलासा कल बिहार विधानसभा के प्रश्नोत्तर काल में हुआ। दरअसल विधायकों के इस मामले को जब सदन में उठाया गया तो शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने खुद स्वीकार किया कि कोरोना वायरस के कारण पिछले डेढ़ साल में प्रोत्साहन राशि उन छात्राओं को नहीं मिल पाई है जिन्होंने स्नातक की परीक्षा पास की है। सरकार के इस जवाब के बाद नेता प्रतिपक्ष भी सदन में उठ खड़े हुए। तेजस्वी यादव ने कहा कि सरकार यह कैसी योजना चला रही है जिसके तहत छात्राओं को प्रोत्साहन राशि मिल ही नहीं पा रही है। और अंत की बड़ी खबर, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूलों की छठी व नौवीं कक्षा में एडमिशन के लिए आवेदन शुरू। जी हां, देश के पांच जगहों पर स्थित राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूलों में कक्षा छह और कक्षा नौ में एडमिशन के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल चैल यानी कि हिमाचल प्रदेश, अमेर धौलपुर यानी राजस्थान, बेलगाम यानी कर्नाटक, बेंगलुरु कर्नाटक में शैक्षणिक सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए कक्षा छठी और नौवीं में दाखिले के लिए रजिस्ट्रेशन करवाया जा सकता है। ये सभी स्कूल रक्षा मंत्रालय के तहत आते हैं या स्कूल स्तर पर ही बच्चों को सैन्य सेवाओं के लिए तैयार किया जाता है। इसके अलावा यू पी एस सी N D A परीक्षा की तैयारी भी करवाई जाती है। ध्यान रहे कि इन स्कूलों के लिए फिलहाल केवल लड़के ही आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए इच्छुक उम्मीदवार डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट राष्ट्रीय military school dot edu dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि सरकार के द्वारा मतदान केंद्र पर बायोमेट्रिक मशीन लगाने का फैसला सही है या नहीं। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।